Hello everyone, this Sachin Rana here. Welcome to my new lecture. ये आपके पास रहेगा alihpatic hydrocarbons पार्ट नंबर टू। पिछले लेक्चर में हमने पार्ट नंबर वन डिस्कस किया था, जहाँ पे अपने photohalogenation को डिस्कस किया था via C L two B R two. अब उसी को हम आगे कंटिन्यू करेंगे इस लेक्चर के दौरान, ठीक है। तो सबसे पहले जहाँ पे हमने एंड में छोड़ा था, जो मैंने आपको बोला भी था ये पॉइंट हम अगली क्लास में डिस्कस करेंगे, वहीं से स्टार्ट करते हैं। तो हेडिंग डाल लीजिए halogenation Orientation. इसके ऊपर मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ क्वेश्चंस आएंगे फ्यूचर के अंदर, because अभी तक इसको यूज़ नहीं किया गया है। बाकी हर एस्पेक्ट यूज़ कर लिया गया है photohalogenation का, लेकिन जो halogenation Orientation वाला पार्ट है वो यूज़ नहीं किया है, ठीक है। तो अगर मैं बिल्कुल इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के simple chemical bonding periodic properties के द्वारा बात करूँ तो आप लोगों को पता ही होगा कि जो रेट ऑफ photohalogenation बनता है, जिसे मैंने पिछली क्लास में डिस्कस किया था, वो बनता है chlorination more than chlorination more than bromination more than iodination. ये हमने पिछली क्लास में डिस्कस किया था। अब हम इसका लॉजिक डिस्कस करेंगे कि ऐसा क्यों होता है, ठीक है। बिल्कुल कॉमन सी चीज़ है। ये किसकी बात हो रही है? photohalogenation की। किसकी? photohalogenation की, मतलब जो पिछली क्लास में हमने डिस्कस किया था। अब अगर मैं F2 लेता हूं तो F2 के साथ दिक्कत क्या है, लॉजिकली समझिए। तो अगर मैं यहाँ पे FF बॉन्ड लेता हूं, ये हमारे पास एक FF बॉन्ड है, यहाँ पे आपके पास lone pair lone pair repulsions हैं। तो बिल्कुल जो lone pair lone pair repulsions हो रही होंगी वो सबसे छोटे एरिया के अंदर हो रही हैं, बिकॉज सबसे छोटा बॉन्ड ये वाला है। सिमिलरली आयोडीनेशन के टाइम पे सबसे लंबे एरिया में, लंबे वॉल्यूम में हो रही होंगी। यहाँ पे अगर हम ध्यान से देखें तो two P two P lone pair repulsions हो रही होती हैं। तो two P two P lone pair repulsions भयंकर अनस्टेबल होती हैं। जैसे for example oxygen oxygen repulsion भयंकर अनस्टेबल, ठीक है। एन एन रिपल्शंस भयंकर अनस्टेबल। तो वो इतनी अनस्टेबल रिपल्शंस होती हैं, जैसे हाइड्रोजन में आपने देखा होगा कि वो सब रॉकेट फ्यूल तक में यूज की जाती हैं, इतनी एनर्जी उनके अंदर होती है। तो two P two P repulsions are highly unstable, इसलिए हम फ्लोरिनेशन कभी भी डायरेक्टली नहीं करते हैं, ठीक है। Fluorination can never be done directly. Indirectly कैसे होता है वो क्लास ट्वेल्थ में हम पढ़ेंगे, ठीक है। फिंकलस्टीन, स्वार्ट्स रिएक्शन, ये जो दो रिएक्शंस हैं, तब आपको समझ आएगा कि कैसे होता है। जैसे आयोडीनेशन में भी सेम प्रॉब्लम है। आयोडीनेशन क्या है? पहली बात, फ्लोरिनेशन क्या है? Very exothermic in nature, because जैसे हुआ फट जाएगा, ठीक है, तो वो भयंकर एक्सोथर्मिक है। हो सकता है लैब में आखिरी एक्सपेरिमेंट भी ये हो, तो ये भयंकर अनस्टेबल होता है। लेकिन आयोडीन में इसकी विपरीत प्रॉब्लम है। वहां पे क्या है? ये है भयंकर स्टेबल। तो कोई भी चीज अगर भयंकर स्टेबल हो रही होगी तो उसको तोड़ने के लिए मुझे बहुत ज्यादा धक्का मारना पड़ेगा, बहुत ज्यादा एनर्जी लगानी पड़ेगी, इसीलिए ये बन जाता है हाईली endothermic, highly endothermic. तो fluorination is highly exothermic, laboratory में कर नहीं पाएंगे, whereas iodination is very endothermic. Once again हम लेबोरेटरी में नहीं करना चाहेंगे इस मेथड के द्वारा, बिकॉज ये हाई एनर्जी कंज्यूमिंग है। समझिए लॉजिकली, कोई भी इंडस्ट्री होती है, इंडस्ट्री का मिशन क्या होता है, अपने कॉस्ट को घटाना। तो अगर आप उस रिएक्शन को हाईली एंडोथर्मिक कर रहे हो तो मेरे भाई उसका कॉस्ट तो बढ़ गया, बिकॉज वो भयंकर एंडोथर्मिक है, तो कोई भी डायरेक्टली क्यों करवाना चाहेगा। इसलिए हम फ्यूचर में दो रिएक्शंस देखेंगे, फिंकलस्टीन एवं स्वार्ट्स रिएक्शन, जहां पे हम एफिशिएंटली फ्लोरिनेशन एवं आयोडीनेशन करवा सकते हैं। इसका मतलब क्या है, अभी के लिए ये दोनों हट गए because these can not be done directly. अब आते हैं Cl2 एवं Br2 के ऊपर। तो मुझे लॉजिकली बताइए, Cl2 एंड Br2 में से कौन सा रिएक्शन ज्यादा स्टेबल होगा? स्टेबल बोलने का मतलब क्या है कि एफिशिएंट होगा, उस प्रकार से सोचने के लिए Br2 वाला होगा। रीजन आपको समझ आ ही रहा है, ज्यादा स्टेबल कंपाउंड है। लेकिन होता क्या है वो समझते हैं, दोनों के बीच में अंतर क्या आता है वो समझते हैं, बिल्कुल लॉजिकली समझना। एक एग्जांपल लेके बताता हूँ, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, जब आप मैगी बना रहे हो, हर क्लास में ये एग्जाम्पल देता हूँ, मैगी बना रहे हो, ये कंटेनर है जिसमें आपने पानी भरा है, इसको आप हीट कर रहे हो। तो जब आप हीट कर रहे हो, फॉर एग्जाम्पल एक टाइम पे आप मैगी बना रहे हो जब आपको बहुत भूख लगी है, तो मेरे भाई जब आपको बहुत भूख लगी होगी तो आप बनाते बनाते भी कभी कभी कच्ची भी खा रहे होते हैं साथ साथ में, पता भी नहीं चलता है, ठीक है, मतलब सबकॉन्शियसली वो काम कर रहे होते हैं अपन। लेकिन जब आपको बहुत भूख नहीं लगी है, मतलब आप एक पैकेट बना रहे हो आराम से बस चिल करने के लिए, जैसे दोस्त आए एक्सेट्रा, तो आप एक पैकेट बना रहे हैं तो वहां पे क्या हो जाएगा, आप अच्छी तरह बनाओगे, लाइक बटर डाल के फिर बाद में शायद फ्राई करोगे एक्सेट्रा एक्सेट्रा। समझ आ रहा है नहीं आ रहा है? तो जब आप ज्यादा भूखे हो तब आपको जैसी मैगी मिले आपको चलेगा, लेकिन जब आप कम भूखे हो तो हो सकता है कि आप अच्छी मैगी बना के खाओ, ठीक है, जैसे रेस्टोरेंट्स में मिलती है उस प्रकार से। वही सेम चीज यहाँ पे हो रही है। क्लोरिनेशन में क्या होगा, लॉजिकली समझना मैं क्या बोलना चाह रहा हूं। क्लोरीन इज मोर रिएक्टिव, वो तो हमें दिख ही रहा है, वो तो हमें पता भी है। Whereas bromine is less reactive, मतलब विद रिस्पेक्ट टू क्लोरीन बात कर रहा हूं, बिकॉज बाकी दोनों तो हट ही गए गेम में से। तो जो भी चीज मोर रिएक्टिव होगी वो हो जाएगी लेस सेलेक्टिव। आ रहा है समझ या नहीं आ रहा है? जल्दी जल्दी रिएक्ट करना चाह रहा है वो तो, जहां जैसे मैगी, ठीक है, भूखे हो आप तो जैसी मैगी बने हम खा लेंगे, कच्ची भी खा रहे होंगे बनाते बनाते। Whereas it is less reactive, hence it is more selective.
Hence it is more selective. लिख लीजिए इसको, बस इसी को हम बोलते हैं halogenation Orientation, जिसका मतलब अब आपको समझ आएगा। तो ये इसकी बेसिक थ्योरी रहती है, पहले इसको लिख लीजिए नोट्स के अंदर ढंग से, फिर आगे चलते हैं ताकि आपको समझ आए कि हो क्या रहा है। ठीक है, पॉज करके लिख लीजिए। अब मेरे बोलने का अभिप्राय क्या है वो देख लीजिए एक बार स्क्रीन के ऊपर। तो फॉर एग्जाम्पल मैंने एक मॉलिक्यूल लिया जो हमारे पास है टू मिथाइल प्रोपेन, इसको हम रिएक्ट करवा रहे हैं with C L two H mu, तो हमारे पास कुछ बन के आ रहा है, हमसे बोला गया है कि क्या बन रहा है। ठीक है, अब यहाँ पे अगर मैं ध्यान से देखूं इस मॉलिक्यूल में तो कितने हमारे पास वन डिग्री सी एच है, बिकॉज बेसिकली रेडिकल कैसे जुड़ता है, रेडिकल आपको पता है ना, एच को हटा के फिर बी आर रेडिकल लगा देंगे उस प्रकार से। तो जब मैं सी एच देख रहा हूं तो यहाँ पे वन डिग्री सी एच है नाइन, तीन तीन तीन, टू डिग्री सी एच है जीरो, थ्री डिग्री सी एच है वन। फॉर एग्जाम्पल आप एक स्टोर में गए, ठीक है, आपको भयंकर भूख लगी है, प्रोबेबिलिटी का खेल है ना, आपने क्या देखा, आपने ये देखा कि उस स्टोर में आपके पास नौ लेस के पैकेट हैं, एक कुरकुरे का पैकेट है फॉर एग्जाम्पल। तो ज़्यादा प्रोबेबिलिटी क्या होगी खाने की, इसको खाने की होगी, ठीक है, बिकॉज आपको ज़्यादा भूख है, समझ आ रहा है नहीं यार, जैसे आपको देखेगा आप उठा लोगे। बस वही चीज़ यहाँ पे भी होने वाली है। ठीक है, अगर मैं क्लोरिनेशन करवाता हूँ तो जो major product बन के आ जाएगा वो बनेगा, ध्यान से देख लीजिए, वो ये बनेगा जो आप सोच रहे हो कि बीच में लगना चाहिए वो नहीं बनेगा। ठीक है, क्यों नहीं बनेगा? बिकॉज प्रोबेबिलिटी का खेल है, ये ज्यादा रिएक्टिव है। तो लॉजिकली समझो, एक स्टोर में ये घुसा एंड सिंस ये रिएक्टिव है तो उसको नौ मिल रहे हैं, तो क्या प्रोबेबिलिटी कि वो नौ के साथ जल्दी रिएक्ट करेगा या एक, एक के साथ करेगा? नौ के साथ जल्दी करेगा। इसको एक्चुअली मैथमेटिकली भी हम निकाल सकते हैं, जो भी आपको आज के लेक्चर में समझ भी आएगा। अच्छा, अगर मैं इसी मॉलिक्यूल को रिएक्ट कर दूं B R two H mu के साथ तो क्या होगा, वो समझने की कोशिश करते हैं। इसको हम बी बोल देते हैं। तो ये वाला आपके पास बनना चाहिए, जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हो वही बनेगा, वो यही बनेगा। क्यों? बिकॉज यहां पे आपके पास ज्यादा टाइम है, it is more selective less reactive. ठीक है, जैसे आप अगर नहाए नहीं हो ठीक है, इसको आप रिलेशनशिप में भी अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपको नहाने को स्विमिंग पूल नहीं मिल रहा है तो क्या आप कीचड़ में जाके नहा लोगे क्या? नहीं ना, बस वही वाली बात है। तो ब्रोमीन इंतजार करता है, टाइम लेता है, लेकिन जब फोड़ता है तो बिल्कुल ढंग से अच्छे तरीके से फोड़ा है उसने, देखो तो बिल्कुल स्टेबल रेडिकल बना के आता है। लेकिन क्लोरीन क्या है, जल्दी जल्दी रिएक्ट करना उसको, बस कुछ लोग होते हैं ना बिल्कुल हाइपर रिएक्टिव, ठीक है, जैसे मैंने दिल्ली में बहुत सारे ऐसे लोग देखे हाइपर रिएक्टिव, हमेशा पता नहीं क्यों लड़ने को तैयार, तो ये वैसा है हाइपर रिएक्टिव, लड़ने को तैयार है भाई हमेशा। ठीक है, जहां पे मिला इसको रिएक्ट कर लिया, इंटरैक्ट कर लिया, product बना दिया। आ रहा है दोनों के बीच का डिफरेंस या समझ या नहीं आ रहा है, तो इसको आप मैगी के एग्जाम्पल के द्वारा भी समझ सकते हो, लेज और कुरकुरे वाला एग्जाम्पल भी समझा दिया, एंड एक आपको मैंने ये नॉर्मल रियल लाइफ एग्जाम्पल भी बता दिया। ठीक है, तो लिख लीजिए इसको पॉज करके। अच्छा, सिमिलरली माइनर की बात करूँ तो आपको समझ आ रहा है ना, इसमें माइनर क्या बन जाएगा जब मैं वन डिग्री पे लगाऊंगा, इसमें माइनर क्या बन जाएगा जब मैं थ्री डिग्री पे लगा दूंगा। ठीक है, एज सिंपल एज दैट। अब आगे चलते हैं, लिख लीजिए पहले पॉज करके। अगर मैं एक ग्राफ लेता हूं, ठीक है, ध्यान से देखना, अगर मैं एक ग्राफ लेता हूं कि वैसे आपको फिजिकल केमिस्ट्री के टीचर ज़्यादा अच्छी तरह बता पाएंगे। ये ग्राफ है, मतलब पोटेंशियल एनर्जी का ग्राफ है ये। यहाँ पे आपके पास क्या हो जाएगा, रिएक्शन कहाँ से स्टार्ट होता है, रिएक्टेंट से, रुकता कहाँ पे है, products पे, रुकता कहाँ पे है, products पे। ठीक है, एंड जहां पे भी हमारे पास थोड़ी बहुत बीच में स्टेबिलिटी आती है उसको हम बोलते हैं इंटरमीडिएट। इंटरमीडिएट मतलब जैसे कार्बोकैटायन, जैसे पिछले क्वेश्चंस में हमने रेडिकल इंटरमीडिएट देखा उस प्रकार से। ठीक है, ये चीज आपको कार्बोकैटायंस के टाइम पे और क्लियर होगी, केमिकल काइनेटिक्स में तो बिल्कुल क्लियर हो जाएगी। अब जो भी पीक्स बनती हैं, पीक्स, उनको हम बोलते हैं ट्रांजिशन स्टेट। क्या बोलते हैं, ट्रांजिशन स्टेट। तो ये ट्रांजिशन स्टेट नंबर वन, ये आपके पास है ट्रांजिशन स्टेट नंबर टू। सभी को समझ आ रहा है? ट्रांजिशन स्टेट बोलने का मतलब क्या है? अगर मैं बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में, इंग्लिश लैंग्वेज में बताना चाहूँ तो वो ट्रांजिशन कर रहा है, मतलब रिएक्टेंट इंटरमीडिएट में ट्रांजिशन कर रहा है, तो बस उसको ट्रांजिशन स्टेट बोलते हैं। इंटरमीडिएट product में ट्रांजिशन कर रहा है तो उसको ट्रांजिशन स्टेट बोलते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपने इनडायरेक्ट फ्लाइट बुक की, दिल्ली से जय दिल्ली से मुंबई जाना था आपको, लेकिन वो फ्लाइट पहले दिल्ली से जयपुर रुक रही है रिफ्यूलिंग के लिए फॉर एग्जांपल, एंड फिर दिल्ली से आपके पास फिर जयपुर से मुंबई जा रही है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, दिल्ली से जयपुर से मुंबई, दिल्ली आपके पास है रिएक्टेंट, मुंबई है product, ये है इंटरमीडिएट।
तो बीच में जो भी हो रहा होगा यहाँ से यहाँ में, उसमें जो बोल देते हैं हम ट्रांजिशन स्टेट, ऐसे सोचने का तरीका और कुछ भी नहीं, ठीक है, मतलब फर्जीवाड़ा है, समझाने की कोशिश कर रहा हूँ ये। एंड यहाँ पे भी आपके पास जो बीच में हो रहा है उसको हम बोल देते हैं ट्रांजिशन स्टेट, ठीक है। ऑब्वियसली ज़्यादा क्लैरिटी कब मिलेगी, केमिकल काइनेटिक्स के अंदर। अब कुछ लोग शायद पढ़ाए भी नहीं है आपको, ऐसा भी हो सकता है, हम तो पढ़ाते इसलिए हम बता रहे। ओके, मैं ये क्यों बता रहा हूँ वो समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। मैं लिख देता हूँ केमिकल काइनेटिक्स की ट्रांजिशन स्टेट थ्योरी में आपको और डिटेल मिलेगा। अभी मैं बिल्कुल बेसिक्स बता रहा हूँ जो हमारे ऑर्गेनिक में काम आएंगे, जो आप अभी डिराइव भी कर लोगे मेरे साथ, ठीक है, हिम्मत रखिए, ठीक है। मैथ्स है पूरा जेई से बोल रहा हूँ, दिमाग लगाइए, आंसर लाइए। फॉर एग्जाम्पल जो रिएक्टेंट है वो हमारे पास है 100 जूल पोटेंशियल एनर्जी के ऊपर, ऐसे रैंडम वैल्यूज ले रहा हूँ मैं। product है 120 के ऊपर, ठीक है। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले अगर मैं आपसे पूछना चाहूँ, बिल्कुल ध्यान से सोचना, बिल्कुल ध्यान से, बिल्कुल ध्यान से सोचना, जो इंटरमीडिएट है उसकी जो प्रॉपर्टीज होंगी क्या वो ट्रांजिशन स्टेट 2 को रिजेंबल कर रहा होगा या वो ट्रांजिशन स्टेट नंबर 1 को रिजेंबल कर रहा होगा? सोचो दिमाग लगा के। वंस अगेन, क्या इंटरमीडिएट इसकी प्रॉपर्टीज दिखाएगा या इसकी प्रॉपर्टीज दिखाएगा? कॉमन सेंस इसकी दिखाएगा ना, बिकॉज यहाँ पे पहुंचना आसान है। फॉर एग्जांपल जयपुर में आपकी फ्लाइट खराब हो गई, लेट मी से, तो वो कहाँ के लिए यू टर्न लेंगे, मतलब कहाँ के लिए जाएंगे? क्या वो मुंबई जाएंगे जो ज़्यादा दूर पड़ रहा है, या वो दिल्ली जाएंगे जो पास में पड़ रहा है? ऑब्वियसली दिल्ली के पास जाएंगे। वही सेम चीज़ यहाँ पे भी हो रही है। इंटरमीडिएट्स की जो प्रॉपर्टी होगी वो ट्रांजिशन स्टेट नंबर 2 को ज़्यादा रिजेंबल कर रही होगी। प्लीज़ लेट मी नो कि आपको समझ आया या नहीं आया मैंने क्या बोला, आ रहा है ना समझ क्या बोलना चाह रहा हूँ? जैसे आप देख भी सकते हो, अगर इसकी पोटेंशियल एनर्जी मैं 100 मानता हूँ, इसको 120 मान लेते हैं, इसमें हम मान लेते हैं, चलो कितना मान लें, 200 मान लेते हैं, इसको हम मान लेते हैं 150, इसको मान लेते हैं 170। बस हाइपोथेटिकल वैल्यू सोचने के लिए। तो क्या 150 से 170 जाना आसान है या 200? बस यही है, बस यही है, ठीक है। इसी को हम बाद में जाके बोल देते हैं हैमंड्स पोस्टुलेट, हैमंड्स पोस्टुलेट, ठीक है। ये आपके फिजिकल के टीचर आपको पढ़ाएंगे, अगर वो डिटेल में जाते हैं तभी आपको पढ़ाया जाएगा, वरना शायद उधर भी आपको ना पढ़ाए, ठीक है। मैंने बिल्कुल बेसिक बताया आपको, बिल्कुल बेसिक, इतना काम हमारा चल जाता है उतना बताया है, ठीक है। समझ आ गया ना सभी को? बहुत सिंपल है। अब जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपसे ही पूछूं, मैं लिख नहीं रहा हूं, बस पूछ रहा हूं, ट्रांजिशन स्टेट नंबर 1 किसकी प्रॉपर्टीज को रिजेंबल कर रहा होगा? क्या वो रिएक्टेंट को रिजेंबल करेगा या इंटरमीडिएट को करेगा? लगाओ दिमाग। यहाँ पे 100 का डिफरेंस है, यहाँ पे 50 का डिफरेंस है, तो ऑब्वियस सी बात है इन दोनों की प्रॉपर्टीज सिमिलर होंगी।
इसका मैं नाम भी ना बोलूं तो भी आपको कॉमन सेंस के द्वारा समझ आना चाहिए कि क्या हो रहा है, ठीक है। लिख लीजिए इसको पॉज करके। अब ये बताया क्यों गया है वो समझते हैं। तो यहाँ पे मैं दो ग्राफ्स बना रहा हूँ, एक हमारे पास है C L two H mu का, एक हमारे पास है B R two H mu. हाँ, कुछ लोग सोच रहे होंगे भाई ये तो हमें पढ़ाया ही नहीं, ये तो आउट ऑफ सिलेबस है। मेरे भाई आजकल जितना फिजिकल एंड ऑर्गेनिक मिक्स हो रहा है ना, मुझे आपको बताने की ज़रूरत नहीं है कि कितनी इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे चल रही है इस टाइम पे। एंड तभी मैं एक्सपेक्ट भी कर रहा हूँ फ्यूचर में क्वेश्चन इसके ऊपर, यही रीज़न है, वन ऑफ द रीजंस। अच्छा, यहाँ पे मेरे पास है पोटेंशियल एनर्जी वर्सेस टाइम का ग्राफ। अरे हाँ, पिछले पेज में मैंने ये बनाया नहीं ना, बना देता हूँ भाई, वरना कोई बाद में आके बोले भाई ग्राफ बना कैसे, ठीक है। अब ठीक है ना, पोटेंशियल एनर्जी वर्सेस टाइम का ग्राफ है, तो ना कॉमन सेंस होना चाहिए, ठीक है, यही है। ओके, आगे चलते हैं। एंड यहाँ पे भी सेम मैं एक पोटेंशियल एनर्जी वर्सेस टाइम का ग्राफ बनाना चाह रहा हूँ B R two H mu के टाइम पे भी। अब लिखना मत, ठीक है, पॉज करके लिख लिया करो बाद में, पहले समझ लो, साथ साथ में मत लिखो, बिल्कुल ध्यान से देखना, बिल्कुल ध्यान से। यहाँ पे हमारे पास जो ग्राफ बना, पहले मैं ग्राफ बना देता हूँ, फिर मैं आपसे पूछता हूँ कि ऐसा क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, एक्सेट्रा, ठीक है। ये दोनों ग्राफ्स बन के आए, अब कैसे आए वो सोचने की कोशिश करते हैं, बिल्कुल ध्यान से, बिल्कुल ध्यान से समझना। अगर मैं Cl2 वाला ग्राफ लेता हूं, अच्छा पहली बात ये रिएक्टेंट है, ये product है मेरे भाई, ये रिएक्टेंट है, ये product है, ध्यान से देख लीजिए, रिएक्टेंट product की एनर्जी लेवल ये है। मुझे लॉजिकली एक चीज सोच के बताइए, ठीक है, हाँ ये ऊपर क्या बन रहा होगा, क्या ये इंटरमीडिएट होगा या ट्रांजिशन स्टेट होगा? ये आपके पास ट्रांजिशन स्टेट होगा। पीक्स ट्रांजिशन स्टेट होती हैं, ट्रफ्स इंटरमीडिएट्स होते हैं, because intermediates are more stable. सोचो प्लेन एक जगह, जैसे दिल्ली से जयपुर वाला एग्जांपल लेते हैं, इसके बीच में ट्रांजिशन स्टेट बन रही है, ठीक है, लेकिन क्या मुझे रिएक्शन है जब वो प्लेन है, जब वो जयपुर में लैंडेड होगा तब वो ज़्यादा स्टेबल है, या जब वो हवा में होगा तब वो ज़्यादा स्टेबल है? कहाँ पे आपको ज़्यादा डर लगता है, जब वो लैंड होके बैठा है या जब वो हवा में? ऑब्वियस सी बात है जब हवा में। बस वही बात यहाँ पे भी हो रही है। तो ट्रांजिशन स्टेट कम स्टेबल होती है इंटरमीडिएट से, बिकॉज इंटरमीडिएट मतलब प्लेन लैंडेड है हमारा, ठीक है। इससे ज़्यादा सिंपल तरीके से नहीं समझा सकता मैं, ठीक है। तो मैंने पहली बार सोचा भी एग्जाम्पल, पिछले किसी बैच में एग्जाम्पल लिया भी नहीं था ये, ठीक है। ओके, तो हमारे पास एक ग्राफ ये बन के आ रहा है। अब अगर मैं ध्यान से देखूं तो यहाँ पे आपको पहला डिफरेंस तो ये दिख रहा होगा कि product लोअर एनर्जी पे है रिएक्टेंट से। ऐसा क्यों हो रहा है? बिकॉज रिएक्शन एक्सोथर्मिक है। बिकॉज अभी तो दो मिनट पहले आपको बताया था ना, हाईली रिएक्टिव है, हाईली रिएक्टिव है। ये वाला एंडोथर्मिक है।
एंडोथर्मिक, एंडोथर्मिक, ठीक है। इसलिए जो रिएक्टेंट्स एंड products की जो एनर्जी डिफरेंस है आपको उस प्रकार से दिखाई दे रहा है। तो ये चीज़ को आपको समझ आ ही रही होगी। अब दूसरी चीज़ आप क्या देख सकते हो यहाँ से, जो ग्राफ्स के द्वारा बन के आ रहा है, जो मैं आपको समझाना चाहता हूँ। यहाँ पे जो एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन है, यहाँ पे मेरे भाई जो एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन है वो ये है, एक्टिवेशन एनर्जी, एंड यहाँ पे जो एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन है वो ये है। अगर आपको ये टर्म का मतलब नहीं पता है तो अभी लोड मत लेना, वरना आपको टर्म की इंग्लिश से ही समझ आ जाना चाहिए कि क्या होता है। एक्टिवेशन मतलब एक्टिवेट, मतलब रिएक्शन स्टार्ट करने के लिए कितनी एनर्जी चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कम एनर्जी लग रही है जो लगनी भी चाहिए थी, एंड यहाँ पे देखो कितनी ज़्यादा एनर्जी लग रही है जो लगनी भी चाहिए थी। तभी तो वो वाली बात आई ना, selectivity वाली एंड reactivity वाली। तो chlorination is more reactive whereas bromination is less reactive in nature. क्या आपको समझ आ रहा है नहीं आ रहा है? तो बस ये आपके पास सिंपल सा ग्राफिकल पॉइंट ऑफ व्यू भी है, ठीक है। आपके पास सिंपल सा ग्राफिकल पॉइंट ऑफ व्यू भी है जहाँ पे एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन से भी आप देख सकते हो कि क्या हो रहा है। जिन लोगों को एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन समझ नहीं आया, देखो इमेजिन करो आपके पास एक बॉल है एंड इसको आपको product तक लेके जाना है। देखो हमें तो आते हैं समझाने, ठीक है, देखो समझो ध्यान से। रिएक्टेंट है, product है। मुझे एक चीज लॉजिकली सोच के बताओ कि अगर मुझे रिएक्टेंट को product तक लेके जाना है तो मैं कौन से पॉइंट तक ले जाऊं इस पहाड़ी के कि वो दूसरी तरफ गिर जाए? ऑब्वियसली वो पॉइंट है ना, ये पॉइंट है, because जैसे ही इस इस पॉइंट से ग्रेटर देन इक्वल टू पे वो गया तो फिर तो वो ऑटोमेटिकली नीचे गिर जाएगा ना, फिर आपको धक्का थोड़ी मारना पड़ेगा, फिर ऑटोमेटिकली गिरेगा। बस वही है। तो मुझे कहाँ तक इस बॉल को लेके जाना पड़ रहा है ताकि उसके बाद वो खुद गिर जाए, बस उसी एनर्जी डिफरेंस को हम एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन बोल देते हैं सिंपल लैंग्वेज में, ठीक है, बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में। यहाँ पे भी आप देख सकते हो, यहाँ पे पहाड़ी बड़ी है तो ज़्यादा ऊपर लेके जाना पड़ेगा, तो ज़्यादा ऊपर लेके जाने के लिए ज़्यादा टाइम लगेगा, बस वही चीज़ यहाँ पे हो रही है। इसलिए ये स्लोअर रिएक्शन है, ये फास्टर रिएक्शन है, कॉमन सेंस है, कुछ भी नहीं, ठीक है। लिख लीजिए इसको पॉज करके, लिख लीजिए इसको पॉज करके, ठीक है। बाकी आपको पता ही होगा कि एक्सोथर्मिक रिएक्शंस में delta H of the reaction is less than zero, ये तो बचपन से पढ़ रहे हो ना। एंड एंडोथर्मिक रिएक्शन में delta H of the reaction is greater than zero, ठीक है। आगे चलते हैं। अब ये तो हो गया भी थ्योरी, थोड़ा सा एप्लीकेशन देखते हैं, वो आपको क्वेश्चन के द्वारा ही समझ आएगा कि क्या मैथमेटिकल एप्लीकेशन है, ठीक है। लिखिए क्वेश्चन को हमारे साथ, लिखिए क्वेश्चन को हमारे साथ।
Find the percentage yield, find the percentage yield of the given product, of the given product जो मैंने बनाया है सिर्फ उसकी, given product, given product, given that, given that the rate of abstraction, given that the rate of abstraction, abstraction, abstraction of hydrogen, of hydrogen by Br radical is, by Br radical is 3 degree CH, 2 degree CH, ये रेशियो वाला है डबल डॉट, 1 डिग्री CH। अच्छा मुझे लॉजिकली सोच के बताओ, रिलेटिवली क्या 3 डिग्री को एक्सट्रैक्ट करना आसान होगा, 2 डिग्री को या 1 डिग्री को? ऑब्वियसली 3 डिग्री को, ठीक है, तभी तो स्टेबल product बनता है ना हमेशा। ओके, तो ये 1600 है, ये 82 है, ये 1 है। समझ आ रहा है ना क्या है? ये रेशियो है बस, x is to Y is to Z में लिया गया है, तो ये रेशियो है। आपको इस प्रकार से सोचना है कि जो percentage yield है वो क्या होनी चाहिए। एक बार ट्राई करिए, मैथ्स है। आज आपको एम एस वन से Homework भी मिलेगा, तो ग्रुप अगर ज्वाइन नहीं किया है तो श्योरली उसको ज्वाइन कर लेना, ठीक है। ओके, आइए करते हैं सॉल्व। अब देखो, पहली बात क्या आपको समझ आ रही है कि percentage yield 100 नहीं होगा इसका, एंड 100 क्यों नहीं होगा? Because logically समझो, यहाँ पे आपके पास ब्रोमीन सिर्फ इधर थोड़ी लग सकता था, चार जगह पे लग सकता था ना, इधर, इधर, इधर एंड जहाँ पे लगा के दिया है उधर। तो ये डिफरेंस समझ आ रहा है ना क्या हो रहा है? ओके, अब आ जाते हैं अपन कि percentage yield क्या होगा। अच्छा, percentage yield होता क्या है ये तो आपको समझ आना ही चाहिए ना, मोल कंसेप्ट तो पढ़ के बैठे हो आप। फॉर एग्जांपल आप एक्सपेक्ट कर रहे थे कि 100 ग्राम product आना चाहिए, 100 मोल्स, जूल्स, कुछ भी जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हो किसी भी चीज़ को, तो आपके पास आया 70, तो 70 अपॉन 100 इंटू 100 बन जाएगा आपका percentage yield, मतलब 70%। ठीक है, आप एक्सपेक्ट कर रहे थे 100, जैसे होता है ना कुछ आपने अपने आप, आपके साथ भी होगा बचपन में कि आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि भाई 95 मार्क्स आने चाहिए थे, आए थे 5, ठीक है, हुआ है नहीं हुआ है, बस वही है। तो 5 अपॉन 95 इंटू 100 वो बन जाएगा आपका percentage. ओके, तो देखते हैं यहाँ पे हो क्या रहा है। तो percentage yield मतलब क्या है कि एक्चुअली क्या हुआ, जिसको हम बोलते हैं साइंस में ऑब्जर्व्ड, एंड थियोरेटिकली क्या हुआ।
कौन सा डाटा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोनों में से? ऑब्वियस सी बात है, जो ऑब्जर्व्ड या एक्सपेरिमेंटल डाटा वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं आपको बताया ना, ब्लैक होल में कुछ भी एक्सपेक्ट करो कि वहाँ पे एग्जॉटिक मैटर के द्वारा हम वाइट होल बना लेंगे, पेनरोज डायग्राम है या टाइम ट्रैवल है या पैरेलल यूनिवर्सेस है, जब तक हम घुस के देख नहीं रहे हैं कि क्या हो रहा है तब तक नहीं पता अपन को, ठीक है। बस वो वाली बात है, जब तक थ्योरेटिकल एंड ऑब्जर्व्ड मैच नहीं कर रहा है तब तक हम कुछ भी नहीं बोल सकते, बस वो है। ओके, तो ऑब्जर्व्ड क्या है? ऑब्जर्व्ड ये है, ऑब्जर्व्ड ये है, इसका रेट कितना हो जाएगा? कितनी बार हम निकाल सकते थे इस प्रकार की हाइड्रोजन को? एक ही बार, बिकॉज एक ही थ्री डिग्री हाइड्रोजन है ना। थ्री डिग्री सी एच कितने हैं? एक है। टू डिग्री सी एच कितने हैं मेरे भाई? देखिए दो है। एंड वन डिग्री सी एच कितने हैं? नौ है। ये तो मैथ्स आता है सभी को। ऑब्जर्व्ड क्या हो जाएगा थ्री डिग्री के हिसाब से? एक है, इसका रेट है सोलह सौ एक्स, सिर्फ सोलह सौ नहीं होगा ना बिकॉज रेशियो है सोलह सौ x, eighty two x, one x, ठीक है। अच्छा, टोटल थ्योरेटिकल क्या हो सकता था? थ्योरेटिकल हमारे पास हो सकता है थ्री डिग्री से निकाल लेते हैं, ये हो सकता है थ्योरेटिकल से। इस पेंकिंग कैसे खत्म हो सकती है भाई, क्या चल रहा है ये, ठीक है। एंड साथ में आपके पास हो जाएगा टू डिग्री में क्या क्या पॉसिबिलिटीज हैं, two into eighty two x and one degree में से क्या क्या पॉसिबिलिटीज हैं, नाइन इंटू वन एक्स। क्या ये सभी को समझ आ रहा है कैसे लिखा गया है? ये तो आना चाहिए भाई, कक्षा दसवीं की बातें हैं ये, उससे भी पहले की बातें हैं। जब आप ये कैलकुलेट करोगे तो आपके पास जो आंसर बन जाएगा, एक बार मैं लिख देता हूँ क्या है, ninety point two four percent, ninety point two four percent, point twenty four नहीं बोलते हैं, क्विक रिविजन, टू फोर परसेंट बन के आ जाएगा। समझ आ रहा है? तो आप देख सकते हो कितनी हाई yield है, कितनी हाई yield है, तो कितनी अच्छी yield आ रही है ब्रोमिनेशन के द्वारा। 90% yield is a very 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 good yield. क्या आपको समझ आ रहा है नहीं आ रहा है क्या हुआ इस क्वेश्चन में? ठीक है, ये चीज़ है ब्रोमिनेशन का फायदा, लिख लीजिए भाई पॉज करके। नेक्स्ट, अब देखिए फॉर एग्जाम्पल मैंने एक मॉलिक्यूल लिया, अब देखना भाई, अब आपको समझ आएगा जो मैंने आपको थियोरेटिकली बताया, मैथमेटिकली भी वो कैसे एक्सप्लेन हो रहा है। तो ये बना for example product, question same है, find the percentage yield of the product given that the rate of abstraction of hydrogen by Cl radical is. जो पिछले क्वेश्चन में आपने देखा ना, percentage yield से लेके बस abstraction by Cl radical is, वो आपके मैं डाटा दे रहा हूँ, ये याद नहीं करना है, याद नहीं करना है, जैसे आप Homework आज सॉल्व करोगे तो आपको पता चल जाएगा, दिया होता है data. Okay, three degree, two degree, one degree, three degree का है five is to point eight is one, ये हमारे पास डाटा प्रोवाइडेड है।
ओके, अब समझने की कोशिश करते हैं कि होने क्या वाला है। तो अगर मैं percentage yield की बात करूं तो वंस अगेन क्या होता है, observed upon theoretical into hundred percent. अच्छा, तो ऑब्जर्व्ड क्या है, ये है थ्री डिग्री में लग रहा है, वन डिग्री में लग रहा है, तो वन डिग्री पहले कितने हैं, नौ है, टू डिग्री कितने हैं, जीरो है, एंड थ्री डिग्री कितने हैं, वन है। ओके, तो ऑब्जर्व्ड कितना हो जाएगा, ऑब्जर्व्ड मतलब कहाँ लग रहा है, इधर लग रहा है, मतलब कहीं भी लग सकता था वन डिग्री में, तो यहाँ पे हो जाएगा ऑब्जर्व्ड में nine into one x whole upon one degree के लिए, टू डिग्री के लिए zero, because zero into something होने वाला है तो मैं लिख नहीं रहा हूँ, एंड थ्री डिग्री के लिए one into five x into hundred percent. समझ आ रहा है नहीं आ रहा है? इसकी जो डाटा हमारे पास बनेगा वो बन जाएगा sixty four point two eight percent. तो क्या आपको समझ आ रहा है नहीं आ रहा है कि कितना ये major ही बन रहा है, because fifty के ऊपर जैसे चले गए major ही बन जाएगा, कॉमन सेंस है। तो आप आराम से यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे कैसे जो आपको बताया गया था ना पहले वाले पेजेस के ऊपर, जब लग रहा होगा समझ नहीं आ रहा होगा कि भाई ये कैसे major हो सकता है, वही चीज़ मैंने आपको अब मैथमेटिकली भी दिखा दी कि यही major होता है because sixty four point two eight percent बन के आता है। अब अब आगे बढ़ने से पहले कुछ गलत फहमीज मैं यहाँ पे क्लियर करना चाहता हूँ, ठीक है। प्लीज़ अंडरस्टैंड, मैंने आपको समझाया ज़रूर प्रोबेबिलिटी के द्वारा था कि नाइन लेज वन कुरकुरे, लेकिन गेम वैसे नहीं चलती है major माइनर के लिए। major माइनर के लिए आपको ये percentage डिटरमाइन करने आना चाहिए। मतलब समझ आ रहा है नहीं आ रहा है? हो सकता है कि जो एक कुरकुरे वाला था वहां पे आपके पास ज़्यादा percentage yield आ जाए, लाइक फॉर एग्जांपल 55 आ जाए, तो फिर वो आपके पास major बन के आ जाएगा। क्या आपको मतलब समझ आ रहा है मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ? ठीक है, तो please understand it is not decided by कि कौन सी हाइड्रोजन ज़्यादा नंबर में है, it is decided by percentage yield किसकी ज़्यादा है। तो फ्यूचर में अगर कोई आपसे बोले कि भाई यहाँ पे, जैसे मैंने आपको पढ़ाया भी ऐसे, बहुत बारीक सी चीज़ है, लोगों को अंतर समझ में नहीं आ रहा होगा मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। कुछ लोगों को लग रहा होगा कि भाई नाइन वर्सेस वन हो रहा है, वो गलत तरीका है पढ़ाने का। सही तरीका क्या होता है, आप बोलोगे भाई मुझे दो मिनट दीजिए, मुझे कैलकुलेट करना पड़ेगा, फिर आप कैलकुलेट करोगे, फिर आप percentage को कंपेयर करोगे, ठीक है। तो it is not a game of probability जैसे पढ़ाया गया, it is not a game of probability, it is a game of percentage yield. Please understand the difference, बहुत ही बारीक सी चीज है, ठीक है। आगे चलें फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करवाएं आपको, आइए करिए। Number D, number D, for example आपको ये मॉलिक्यूल दिया गया है, इसको मैं रिएक्ट करवा रहा हूँ C L two H mu के साथ।
तो ये product बन रहा है, ठीक है। क्वेश्चन सेम है मेरे भाई, find the percentage yield by the rate of abstraction, same same same, लेकिन by Cl radical is obviously rate हमारे पास सेम रहेंगे, जो दिया गया है वही रहेगा। तो थ्री डिग्री सी एच ट्राई करिए इसको एक बार, two degree C H, one degree C H, five is to three point eight is to one. ध्यान से ट्राई करना प्लीज, ध्यान से ट्राई करिए। हमसे बोला है बता दीजिए कि ए वाले का क्या बन रहा है। अब देखो यहाँ पे एक डाउट आ सकता है जो आ भी रहा होगा लोगों को कि भाई सिर्फ एक बना रहे तो एक ही बन रहा है, नहीं, आप एज अ Homework कर लो ना। जैसे पिछले क्वेश्चन में आप एज अ Homework ये 64 बन गया तो Homework करने की जरूरत ही नहीं है, कॉमन सेंस आपको बता देगी इसका जो होगा वो बचा कुचा ही होगा। यहाँ पे लेकिन आपको समझ आ रहा होगा कि मैथमेटिकली तीन पॉसिबल सिनेरियोज हैं, तीन पॉसिबल सिनेरियोज। तो लेट मी से ये ए है जो अभी हम डिस्कस करेंगे, लेकिन एक पॉसिबिलिटी ये भी तो है एंड एक पॉसिबिलिटी ये भी तो है, यूनिक पॉसिबिलिटीज। लेट मी से ये बी है, लेट मी से, आपको समझ आ रहा है। अभी मैं ए के लिए डिटरमाइन करना चाह रहा हूं, तो percentage yield ऑफ ए, आप सेम चीज बी एवं सी के लिए भी कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ए वाले के लिए ढूंढ लेते हैं, हमेशा पहले रफ वर्क में लिखो, बिकॉज एक क्वेश्चन आएगा जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, कभी ना कभी आएगा, कौन से साल आएगा वो नहीं पता, लेकिन जरूर आएगा, बिकॉज फिजिकल एवं ऑर्गेनिक मिक्स हो रहा है, कुछ ग्राफ भी मिक्स रहेगा जैसे मैंने आपको बताया। ओके, छः हैं, चार हैं, नहीं छः नहीं है, नौ है ना, चार हैं एंड एक है, तो नौ चार एक। Okay, percentage yield of A देख लेते हैं। ए आपके पास थ्री डिग्री पे बन रहा है, तो one into five x whole upon total कितना बन रहा है, वन इंटू फाइव एक्स, ये हो गया थ्री डिग्री के लिए। टू डिग्री के लिए है three point eight x into four and nine into one x. समझ आ रहा है? ऑब्जर्व्ड ये था, टोटल ये है इंटू हंड्रेड परसेंट, तो इसका जो वैल्यू बन के आता है, ओके, तो इसका जो आंसर आ रहा है हमारे पास, जो percentage वैल्यू ए वाली है वो बन रहा है सेवनटीन परसेंट। क्या आपका सही है? मैच कर लेना। सेम चीज अगर मैं बी के साथ करना चाहूं तो बी वाले में, बी वाले में जहां पे हमारे पास लग रहा है टू डिग्री के ऊपर, हाँ टू डिग्री के ऊपर एंड वन डिग्री वाला हमने, अब देखो यहाँ पे एक और डाउट आ सकता है लोगों को, कि वही वन डिग्री भी दो प्रकार का है, लेकिन उनकी एब्स्ट्रैक्शन रेट्स तो सेम है ना भाई। ठीक है, मतलब मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, आपके हिसाब से इधर लगना एंड इधर लगना अलग बात है, लेकिन नहीं, बिकॉज एब्स्ट्रैक्शन रेट्स तो सेम है ना, एब्स्ट्रैक्शन रेट्स आर इंडिपेंडेंट कि वो कौन से प्रकार का वन डिग्री है, इसलिए वहां पे कोई भी फर्क नहीं पड़ रहा है। ठीक है, तो अगर मैं बात कर लेता हूं के लिए बी वाले के लिए, तो बी वाला आप एज अ होमवर्क करके लाइए। एक काम करोगे क्या, मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे बी एंड सी का आंसर क्या है, या मुझे एज अ होमवर्क बता देना। लेकिन मोर इंपॉर्टेंट थिंग जो मुझे पढ़ानी थी इस क्वेश्चन के द्वारा, क्या आपको समझ आ रहा है कि कैसे थ्री डिग्री इतना भयंकर माइनर बन के आ रहा है, कैसे थ्री डिग्री इतना भयंकर माइनर बन के आ रहा है। ठीक है, अब आगे चलते हैं। इसमें मेरे हिसाब से आपको और करवाने की ज़रूरत नहीं है। अभी जब मैं आपको होमवर्क दूंगा एमएससी से, तब आपको चीज़ें और क्लियर हो जाएंगी कि कैसे हो रहा है। प्लीज़ मेक श्योर इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। ठीक है, मिलते हैं अपन फिर नेक्स्ट क्लास के अंदर, जहां पे हम लोग इसको आगे कंटिन्यू करेंगे। एक और क्वेश्चन ले लीजिए, एक और क्वेश्चन दे देते हैं आपको, बिकॉज एक ब्रोमीन वाला भी होमवर्क हो जाएगा तो उसमें थोड़ा सा बेनिफिट आपका हो जाएगा, लेकिन वही वाली बात है कि ऑलरेडी आपको प्रोवाइडेड है। ओके, फॉर एग्जाम्पल मैंने आपको ये दिया। अच्छा हाँ, एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, जब आप हायर लेवल पे जाओगे, मतलब फॉर एग्जांपल आपने केमिस्ट्री एज अ सब्जेक्ट लिया फ्यूचर में, तब आपको ये समझ आएगा जो मैं यहाँ पे बोल रहा था ना कि ये जो है एंड ये जो है दोनों सेम नहीं है, दोनों सेम नहीं है। लॉजिकली समझो, लॉजिकली यहाँ पे क्राउडिंग कम है ना, यहाँ पे क्राउडिंग ज़्यादा है, तो हायर लेवल पे आपको समझ आएगा कि सेम नहीं है। लेकिन जेई लेवल पे यही हो जाता है कि रेशियो आपके पास फिक्स हो जाते हैं, इसलिए वहाँ पे सेम बन के आ जाता है। लेकिन हाई लेवल पे जैसे आईआईटी जाओगे एक्सेट्रा, तब आपको समझ आएगा कि सेम नहीं बनता है, बिकॉज क्राउडिंग का भी फर्क पड़ता है भाई साहब। ठीक है, ओके, इसको ट्राई करना as a homework. For example आपको दिया गया मॉलिक्यूल एंड यहाँ पे आपके पास ब्रोमीन इधर लग रहा है, इधर लग रहा है, चलो major वाला ही ढूंढ के बता दो, कोई दिक्कत, बाकी आप ट्राई कर लेना, लेकिन इस वाले का आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में लिख देना। तो तीन क्वेश्चन में आपको कमेंट सेक्शन के लिए होमवर्क दे दिए हैं, देखते हैं किस किस के सही होते हैं। ठीक है, रेट क्या बन जाएगा, सेम सोलह सौ इस टू।
सोलह सौ इस टू कितना है, एटी टू इस टू वन। ये रेशियो याद नहीं करने भाई, ठीक है, थ्री डिग्री टू डिग्री, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल लेक्चर था मेरे हिसाब से, जिनसे बचा कुछ था पिछले लेक्चर का, इसलिए मैंने यहाँ पे आपको ये भी कंप्लीट करवा दिया photohalogenation पार्ट। अच्छा, दबा के Homework मिलेगा आज आपको एम एस चौहान से। आज हम लाल लाल बहुत लग रहे हैं भाई, हाँ बुखार चल रहा है ना, आँख भी देखो लाल लाल, ठीक है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास के अंदर। Thank you for joining, make sure कि वीडियो लाइक कर देना भाई साहब, ठीक है। Homework का आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। ऑल द बेस्ट, जय हिंद।